हेलो स्टूडेंट्स, आज हम लोग बात करेंगे operating system की। तो देखिए, अभी तक Computer के बेसिक इंट्रोडक्शन के बारे में, उसमें कौन सा नंबर सिस्टम यूज़ होता है, क्या होता है, कौन सी डिवाइसेज यूज़ होती हैं, ये सारे लेक्चर हम लोग डिस्कस कर चुके हैं और ये सारे वीडियो लेक्चर अवेलेबल हैं चैनल पे। आपने अगर उसको नहीं रिफ़र किया हो तो रिफ़र कर सकते हैं। आज हम लोग बात करते हैं Computer के सॉफ्टवेयर पार्ट की। तो सॉफ्टवेयर पार्ट की जिसमें जो सबसे इम्पॉर्टेंट होता है वो होता है operating system. Operating system तो देखिए, operating system क्या होता है Computer में, अगर एकदम सिंपल ढंग से आप समझना चाहें तो आप सिंपली ये समझ लीजिए कि मान लीजिए ये ये आपका Computer है। Computer मतलब ये आपकी मशीन है, हार्डवेयर कंपोनेंट जो आप देख रहे हैं, ठीक। और सपोज कीजिए आप यहाँ पे हैं यूज़र, ठीक। अब अगर आपको Computer से कोई काम कराना है तो आपको मालूम है कि प्रीवियस लेक्चर में हम लोग देख चुके हैं कि Computer को कोई भी कमांड देना है तो Computer केवल वन ज़ीरो की लैंग्वेज समझता है, मशीन लैंग्वेज, मशीन लैंग्वेज, ठीक है। लैंग्वेज पे भी जब आगे आएंगे हम लोग तो डिटेल आपको लेक्चर देंगे, अदरवाइज मेरे दूसरे चैनल पे Computer लैंग्वेजेस के नाम से वीडियो पड़ा हुआ है, उसको भी आप रिफर कर सकते हैं। तो कोई भी यूज़र है, अगर उसे Computer से कोई काम कराना है तो उसको Computer की ही भाषा में समझाना होगा। और Computer कौन सी भाषा समझता है? Computer समझता है वन ज़ीरो की फॉर्म। तो इसका मतलब क्या हुआ कि यूज़र, और भाई यूज़र जो है, यूज़र हम लोग हैं, तो हम लोग तो अपने नॉर्मल इंग्लिश में, हिंदी में, पंजाबी में, ठीक है, फ्रेंच में, लैटिन में, जिसमें भी हम लोग उसमें कमांड देंगे। तो हमें एक माध्यम की ज़रूरत होती है जो हमारे और Computer के बीच में कम्युनिकेशन को इस्टेब्लिश कर सके, ताकि Computer हमारी बात समझ सके और हम Computer का रिजल्ट समझ सके। तो यूज़र और Computer के बीच में एक सॉफ्टवेयर प्रोग्राम इंस्टॉल किया जाता है, उसको कहते हैं operating system. Operating system मतलब क्या हुआ कि अगर Computer से कोई काम कराना है तो यूज़र क्या करेगा, यूज़र कमांड देगा किसको, operating system को। Operating system उसको Computer रीडेबल फॉर्म में करके, Computer जिस चीज़ को समझ सके उस फॉर्म में करके Computer को वो चीज़ देगा कमांड वन ज़ीरो की फॉर्म में। और जो भी काम करना है Computer उस काम को करके वापस रिजल्ट देगा operating system को, operating system वापस यूज़र को। तो यानी कि आप सिंपली ये समझ सकते हैं कि यूज़र और Computer, समझ रहे हैं, इसके बीच में माध्यम का काम करता है operating system, जिसको शॉर्ट में os भी लिखते हैं। यानी ये इससे कम्युनिकेट करेगा, फिर ये इसको कमांड देगा, फिर ये अपना काम करके वापस इसको देगा और ये वापस यूजर को देगा। ये तो इसका बहुत ही ब्रीफ और बेसिक इंट्रोडक्शन हो गया कि operating system क्या होता है, ठीक। अच्छा, अब इसमें चूंकि अब हम लोग सॉफ्टवेयर पार्ट शुरू कर रहे हैं तो बार-बार मैं इस वर्ड का यूज करूंगा सॉफ्टवेयर। तो सॉफ्टवेयर सिंपली क्या होता है आप ये समझ लीजिए, सॉफ्टवेयर जो है set of instruction, set of instructions, या और आसान लैंग्वेज में आप समझ सकते हैं कि set of commands, set of commands, समझ रहे हैं। ये आपको समझने के लिए हम बता रहे हैं कि सेट ऑफ इंस्ट्रक्शन जो होता है उसको एज ए होल हम लोग सॉफ्टवेयर बोलते हैं। तो जो operating system होता है वो क्या होता है, वो कोर सॉफ्टवेयर होता है। कोर सॉफ्टवेयर मतलब कोई भी Computer है आपका या कोई भी मशीन है, खैर अभी हम लोग Computer की बात कर रहे हैं तो Computer पे आ जाइए। कोई भी Computer बगैर operating system के नहीं चल सकता, ये आप ध्यान रखिएगा। अगर आप ये कहिए कि सर कोई Computer है और बगैर operating system के चलिए हमें बहुत छोटा सा भी काम कराना है, कोई भी काम विदाउट operating system पॉसिबल नहीं है। तो इसका मतलब जब भी आपके पास कोई Computer होगा या कोई Computer आप लेंगे तो उसके साथ में, मतलब Computer मतलब हार्डवेयर मशीन, कंपोनेंट्स वगैरह जोड़ के असेंबल करके Computer बना दिया, तो उसके साथ आपको सॉफ्टवेयर उस मशीन पे इंस्टॉल करना पड़ेगा, ठीक है। सॉफ्टवेयर भी उस पे आपको साथ में लगाना पड़ेगा। तो ये तो बहुत ही आसान और सिंपल लहजे में हमने आपको बता दिया कि operating system क्या होता है। और अब आगे चलते हैं, ठीक है। Operating system कई फंक्शन परफॉर्म करता है, इट परफॉर्म्स मेनी फंक्शन। और मेन आप ये याद रखिएगा कि operating system का मेन काम यही है कि Computer, Computer और जो आउटसाइड वर्ल्ड है, अगर ये Computer है हमारा, ठीक, और ये हमारा बाहर का आउटसाइड वर्ल्ड है, तो इससे कनेक्ट करने का काम कौन करता है? Operating system करता है। जो आउटसाइड वर्ल्ड मतलब जो यूजर है वो operating system को कमांड देगा, इंस्ट्रक्शन देगा, operating system वो चीज Computer को देगा, Computer अंडरस्टैंडेबल फॉर्म में, Computer जिस फॉर्म में समझ सके उस, उस फॉर्मेट में कमांड देगा, फिर वो काम करके वापस operating system को और operating system वापस आउटसाइड वर्ल्ड को या यूजर को। तो ये मेन काम होता है operating system का। क्लियर?
अब इसमें क्या होता है कि Computer की जहाँ तक हम लोग बात करते हैं तो देखिए Computer हम लोग पिछले उसमें पढ़ चुके हैं प्रीवियस वीडियोस में। आप Computer वाली वीडियोस जरूर रिफर कर लीजिएगा, जो लोग जो है नहीं रिफर करेंगे उनको फिर दिक्कत आएगी बार बार, एवरी नाउ एंड देन। तो हमें मालूम है कि Computer के जो मेन कंपोनेंट्स, कंपोनेंट्स होते हैं वो क्या, मॉनिटर हो गया, ठीक है, कीबोर्ड हो गया, माउस हो गया, और अदर पार्ट भी होते हैं उसके साथ साथ, ठीक। तो जब भी आप कोई हार्ड, देखिए जब भी आप कोई हार्डवेयर, हार्डवेयर का मतलब क्या हुआ, वो कंपोनेंट जिसको आप देख सकते हैं, अपनी आंखों से आप देख सकते हैं, जिसको आप छू सकते हैं, ठीक है, तो वो हार्डवेयर हुआ। तो जब भी आप कोई हार्डवेयर यूज कर रहे हैं, चाहे मॉनिटर हो गया, चाहे कीबोर्ड हो गया, चाहे माउस हो गया, चाहे और कंपोनेंट्स हो गए, जॉयस्टिक हो गए, सारी चीजें प्रीवियस लेक्चर्स में डिस्कस की जा चुकी हैं। तो जब भी आप कोई हार्डवेयर यूज करेंगे तो उसको काम कराने के लिए आपको एक इंटरफेस की जरूरत पड़ेगी, आपको एक इंटरफेस की जरूरत पड़ेगी। तो इस इंटरफेस को ड्राइवर भी बोलते हैं, ड्राइवर। जैसे प्रिंटर का ड्राइवर हो गया, माउस का ड्राइवर हो गया, कीबोर्ड का ड्राइवर हो गया। तो इनफैक्ट ये ड्राइवर क्या होता है, ये ड्राइवर जो है बेसिकली इंटरफेसिंग सॉफ्टवेयर होते हैं, इंटरफेसिंग सॉफ्टवेयर, इन्हीं को ड्राइवर बोलते हैं। जैसे मान लीजिए कोई Computer है, ठीक है, अब उसके साथ हमने एक माउस अटैच किया, समझ रहे हैं, तो आपने खाली कनेक्शन कर दिया यूएसबी पोर्ट से, पेन ड्राइव की तरह लगा दिया, तो माउस नहीं काम करना करना लगेगा। माउस का जो ड्राइवर होगा, इसका जो ड्राइवर होगा वो Computer पे इंस्टॉल्ड होना चाहिए काम कर होने के लिए, समझ गए कि नहीं। ऐसे ही आपने मान लीजिए से सपोज कीजिए कीबोर्ड कनेक्ट कर दिया Computer से, तो केवल हार्डवेयर कनेक्शन से नहीं काम होगा, आपको कीबोर्ड का भी ड्राइवर इस पे इंस्टॉल होना चाहिए। अगर कीबोर्ड का ड्राइवर इस पे नहीं इंस्टॉल है तब तक वो कीबोर्ड काम नहीं करेगा, तब तक वो माउस काम नहीं करेगा। तो कोई भी अगर आप हार्डवेयर डिवाइस कनेक्ट कर रहे हैं तो उसके साथ उसका ड्राइवर कह लीजिए या उसको इंटरफेसिंग सॉफ्टवेयर कह लीजिए, वो इंस्टॉल होना जरूरी है, ठीक। इसीलिए जब भी आप कोई हार्डवेयर इंस्टॉल करेंगे तो उसका ड्राइवर Computer के ऊपर इंस्टॉल होगा। अब अगर हम बात करें operating system के बेसिक की या हिस्ट्री की, हिस्ट्री ऑफ operating system, ठीक, तो operating system की हिस्ट्री की हम बात करें तो पहले operating system को हम डिफाइन करें अगर एक प्रॉपर लैंग्वेज में, तो हम ये कह सकते हैं operating system is a software program that manages the hardware and software resources of a computer.
यानी कि operating system क्या है? वो सॉफ्टवेयर है जो Computer के हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर रिसोर्सेस को, Computer पे कौन-कौन से हार्डवेयर कनेक्टेड हैं और कौन-कौन से उसके ऊपर सॉफ्टवेयर इंस्टॉल्ड हैं, उन सबको कौन मैनेज करता है? Operating system मैनेज करता है। इसलिए operating system बहुत ज़रूरी चीज़ है। और सबसे पहले Computer पे, जैसे आपका ये रॉ Computer है, उसके ऊपर सबसे पहले operating system ही इंस्टॉल किया जाता है। उसके बाद आपके सिस्टम सॉफ्टवेयर और एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर, वो सब जब आगे आएगा तो आपको बताएंगे। उसके बाद फिर ये एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर हो गया, ठीक है, और तब जाके यूजर हुआ। तो इसका मतलब कि operating system manages all the hardware and the software resources of the computer. और अगर आपसे कहा जाए कि operating system के बेसिक टास्क क्या है, तो देखिए operating system के जो बेसिक टास्क होते हैं वो ये होते हैं controlling and allocating memory, second हो गया प्रियोरिटाइजिंग, प्रियोरिटीज से प्रायोरिटी सेट करना, the process of the processing of instruction, controlling input output device, facilitating network and managing file. तो operating system के जो मेन काम होते हैं, ठीक है, वो क्या होता है? पहला तो हो गया मेमोरी एलोकेशन, मेमोरी एलोकेशन, अभी ये भी मैं बताता हूं आपको एक्सप्लेन करके क्या। सेकंड उसने कहा है, सेकंड क्या होता है? इंस्ट्रक्शन प्रायोरिटी सेट करना, इंस्ट्रक्शन प्रायोरिटी, ठीक। थर्ड हो गया आपका इंस्ट्रक्शन प्रायोरिटी के बाद थर्ड हो गया आपका controlling input output devices, controlling input and output devices, devices. Fourth हो गया आपका फैसिलिटेटिंग नेटवर्किंग, फैसिलिटेटिंग नेटवर्किंग, नेटवर्किंग अभी इसको एक्सप्लेन करते हैं। और फिफ्थ हो गया आपका मैनेजिंग फाइल्स, मैनेजिंग फाइल्स। ये बेसिक काम होते हैं operating system के। पहला क्या है? मेमोरी एलोकेशन, मतलब कि अगर आप Computer को कोई भी डाटा इनपुट कर रहे हैं, कोई भी सेट ऑफ इंस्ट्रक्शन या प्रोग्राम उसको इनपुट कर रहे हैं, <coughs> एक एग्जाम्पल ले लेते हैं आपको। मान लीजिए हमें कोई प्रोग्राम करना है दो नंबरों के एडिशन का, c equal to A plus B हमें कैलकुलेट करना है, ठीक। तो हम क्या करेंगे, इसमें हम इनपुट करेंगे ए, फिर बी इनपुट करेंगे, फिर हम उसको कैलकुलेट करेंगे और फिर हम उसको सी को आउटपुट करेंगे। ये बनेगा ना सिंपल ढंग से प्रोग्राम। तो मेमोरी एलोकेशन का मतलब क्या हुआ कि हमको इस प्रोग्राम को एग्जीक्यूट करने के लिए कितनी मेमोरी चाहिए। अब कितनी मेमोरी मतलब मेमोरी भी हम लोग डिस्कस कर चुके हैं प्रीवियस वीडियोस में, उसको देखिएगा, आपको आसानी रहेगी समझने में। मेमोरी एलोकेशन मतलब कि भाई हम जो डाटा ए इनपुट कर रहे हैं वो किस टाइप का है, इंटीजर है, कैरेक्टर है, फ्लोट है, ठीक है, क्या है, उसके लिए हमें कितने बाइट चाहिए, बी के लिए हमें कितना बाइट चाहिए, इन दोनों को ऐड करके सी में स्टोर करना है, इसके लिए कितना बाइट चाहिए, और इस प्रोग्राम को स्टोर करने के लिए कितना बाइट चाहिए। मान लीजिए प्रोग्राम जो हमने लिखा है वो सपोज कीजिए हमारा आ जा रहा है, से कुछ भी ले लीजिए, से 500 किलोबाइट में, ठीक, और ये जो डाटा स्टोर के लिए हमको जगह चाहिए, मान लीजिए हमको से 16-16 बाइट चाहिए, ठीक, तो 16 इंटू तीन, सोलह तिया कितना हो गया 48, यानी हमको ये टोटल काम करने के लिए 548 किलोबाइट जगह चाहिए। तो ये जगह कौन एलोकेट करेगा? operating system करता है, पहला काम। अब आ जाइए इंस्ट्रक्शन प्रायोरिटी। इंस्ट्रक्शन प्रायोरिटी मतलब अगर मान लीजिए हमने Computer को दो इंस्ट्रक्शन दे दिए, हमने कहा भाई सी बराबर ए प्लस बी करो, और दूसरा इंस्ट्रक्शन हमने दे दिया सी बराबर ए इंटू बी करो, तो कौन सा इंस्ट्रक्शन पहले ये पहले ये काम करेगा Computer की पहले ये काम करेगा, ये कौन डिसाइड करता है? ये operating system डिसाइड करता है, ठीक। अब आप आ जाइए controlling input and output devices. Computer के साथ जो भी इनपुट और आउटपुट डिवाइसेस लगी होती हैं, जैसे इनपुट की हम बात करें तो कीबोर्ड हो गया, माउस हो गया, आउटपुट की हम बात करें तो मॉनिटर हो गया, प्रिंटर हो गया, तो जो भी डिवाइसेस कनेक्ट होती हैं Computer से उसको यह operating system ही कंट्रोल करता है। जब इनपुट लेना है तो वो कीबोर्ड से इनपुट ले लेगा, जब आउटपुट देना है तो वो मॉनिटर पे आउटपुट दे देगा। ये सारे कामों को operating system ही मैनेज करता है। तो ये इसका थर्ड वर्क हो गया। फोर्थ क्या है? फैसिलिटेटिंग नेटवर्क। नेटवर्क का मतलब क्या हुआ कि जैसे मान लीजिए Computer, आप लोग Computer लैब में, ऑफिसों में, हॉस्पिटल्स में, अब तो सभी जगह आपने देखा होगा, सारे रेलवे रिजर्वेशन सिस्टम में, कहीं भी आप जाइए, सारे Computer एक दूसरे से कनेक्टेड रहते हैं। तो जब Computer आपस में कनेक्टेड होते हैं, इन्हीं को बोलते हैं कि दे आर इन नेटवर्किंग, ये नेटवर्किंग में है, ठीक है। तो नेटवर्किंग को भी फैसिलिटेट करने का काम, नेटवर्किंग प्रोवाइड करने का काम ये operating system करता है। इसमें जब अगर आगे डिटेल में हम लोग चलेंगे तो single user operating system, multi user operating system, ये सब हम लोग डिस्कस करेंगे कमिंग डेज में। और लास्टली क्या है, मैनेजिंग फाइल, कि Computer के ऊपर जो भी हम डाटा स्टोर करते हैं, जो भी डेटा स्टोर होता है Computer में, वो फाइल्स में होता है।
ठीक। तो जो डिफरेंट तरह की फाइलें हैं वो Computer में मैनेज होना, ठीक है, कौन सी फाइल कहाँ रखी है, ये सारी चीज़ें भी कौन कंट्रोल करता है, ये सारी चीज़ें भी operating system ही कंट्रोल करता है। तो ये एक हमने आपको बेसिक इंट्रोडक्शन दे दिया operating system का। अब इसको हम लोग जो है आगे डिटेल में कमिंग लेक्चर्स में इसको पढ़ेंगे। तो आई होप कि अब मैं ये फिर से आपको एक सजे-, सजेशन दूंगा कि अगर जो लोग हमारे साथ शुरू से जुड़े हुए हैं अच्छी बात है, और जो लोग नए आए हैं वो प्लीज़ Computer के जो मैंने fundamental of Computer, origin of Computer से लेकर आज तक की जो भी वीडियो डाली है उनको रिफ़र कर लीजिए। उसमें storage device, input output device, सारी चीज़ें मैंने कवर कर ली हैं, तो आपको फिर ये टाइम टू टाइम आगे पढ़ने में कहीं प्रॉब्लम नहीं आएगी, ठीक है। तो आई होप कि आपको वीडियो कंटेंट पसंद आ रहा है। अगर वीडियो कंटेंट पसंद आ रहा है तो प्लीज़ वीडियो को शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर दीजिए ताकि जब भी कोई नई वीडियो चैनल पर अवेलेबल हो उसकी नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल जाए। Thank you.